अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। तो यह है गोल्ड का चार्ट। गोल्ड ने कल तकरीबन हाइज बनाए थे चौबीस सौ बयासी के आसपास, उसके बाद एक अच्छा क्रैक दिया तकरीबन चौबीस सौ बावन के आसपास। तीस डॉलर का जो एक क्रैश था, बहुत ही एक बेनिफिशियल क्रैश था बायर्स के लिए। यस ऑफ कोर्स बायर्स के लिए, नॉट फॉर सेलर्स। सेलर्स के लिए जो क्रैश आना चाहिए था वो अभी आया नहीं है, but yes this was beneficial for buyers. जो भी थोड़ा सा एक ओवर हीटेड सिचुएशन थी वो इस एक करेक्शन, एक माइल्ड रिट्रेसमेंट कहेंगे, ना इसे करेक्शन कहेंगे ना कुछ क्रैश कहेंगे। This was just a retracement of thirty dollar. आप देख सकते हो सिर्फ तीस डॉलर का एक जो है रिट्रेसमेंट हुआ है, उसके बाद वापस से गाड़ी चल पड़ी है, चौबीस सौ अड़सठ डॉलर के आसपास चल रहा है। In fact highest prices of the day gold prices चल रहे हैं। आज जो है ईसीबी ईसीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है 5:45 पे, उसके बाद छः बजे अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स है, सवा छः बजे ईसीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। सारे डेटा के अपडेट्स और जो भी मेजर न्यूज़ है उसका अपडेट आपको व्हाट्सएप के चैनल पे मिल जाएगा, टेलीग्राम के चैनल पे मिल जाएगा। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। paid signals की जानकारी और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है। बाकी अगर आप नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चौबीस से सड़सठ डॉलर के आसपास चल रहा है। जैसे ही लोगों को लगा कि हाँ अब गोल्ड करेक्ट होने वाला है, जैसे ही लोगों ने सेलिंग करी, गोल्ड वापस से पंद्रह सोलह डॉलर रिकवर हो गया। वैसे भी अभी गोल्ड जो है वीक जोन में नहीं गया है, it is in flat zone. आज का सपोर्ट है चौबीस सौ पैंतालीस डॉलर, रेजिस्टेंस है आज का चौबीस सौ छियासी dollar. Trend flat to positive कह सकते हैं, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं अब सिल्वर की तरफ। सिल्वर ने एक थोड़ा सा अंडर परफॉर्म किया गोल्ड प्राइसेस को, आप ये देख सकते हो इकतीस चार से लेके तकरीबन तीस डॉलर तक चली गई थी। ऑलमोस्ट एक डॉलर का क्रैश कहेंगे इसे, ना कि retracement. This was the crash and not the retracement. ये जो एक एक डॉलर की आप बड़ी बड़ी आप ये कैंडल देख रहे हो, that is crash, this can be called crash, क्योंकि एक सिल्वर ऑलरेडी अंडर परफॉर्म कर रहा था। सिल्वर ने कोई भी हाई नहीं बनाया, silver was there itself. In fact gold ने कल एक नया लाइफ टाइम हाई बनाया, बट सिल्वर वहीं का वहीं ठहरा हुआ था। ये ठहरा रहा और गोल्ड चलने लगा। सिल्वर का सपोर्ट रेजिस्टेंस देखते हैं। सपोर्ट है सिल्वर का तीस डॉलर, रेजिस्टेंस है आज का तीस अस्सी का।
ट्रेंड इसका वीक है फ़िलहाल, बट अगर तीस अस्सी ब्रेक होता है और सस्टेन होता है तो ज़रूर एक तेज़ी देखने को मिल सकती है। बट अगेन ध्यान रखिएगा, टू मच वॉलेटिलिटी है मार्केट के अंदर, तो थोड़ा ख्याल रखिएगा। क्रूड ऑयल पे आते हैं। यह है क्रूड ऑयल, ऑलमोस्ट तिरासी डॉलर ब्रीच कर गया था, बट अगेन क्रैक हो गया है। ऑलमोस्ट पॉजिटिव जोन में चला गया था क्रूड ऑयल, बट ये जो क्रैक हुआ है तिरासी डॉलर से ऑलमोस्ट इक्यासी पचास, इक्यासी चालीस तक, इसकी वजह से क्रूड ऑयल में हो गई है प्रॉब्लम। चलिए आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं। आज का सपोर्ट है अस्सी डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का तिरासी बीस का। ट्रेंड हो चुका है इसका फ्लैट, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं यूरो की तरफ। यह यूरो 920 का कल रेजिस्टेंस था, 920 के ऊपर 950 ऑलमोस्ट चला गया था, अभी भी पॉजिटिव जोन में है। आज का सपोर्ट है 920 का। जी हाँ, क्योंकि सपोर्ट भी कभी रेजिस्टेंस था, आप इसको ये कह सकते हैं। रेजिस्टेंस है आज का 980 का। ट्रेंड है आज का पॉजिटिव, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं ब्रिटिश पाउंड की तरफ। 3004 के आसपास चल रहा है, पॉजिटिव जोन में है ये। जब तक रहेगा, जब तक रहेगा समोसे में आलू, यानी कि उनतीस सत्तर तक। उनतीस सत्तर से नीचे निकला तो फिर उनतीस बीस तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है आज का 3050 का। ट्रेंड पॉजिटिव है, बट उनतीस सत्तर के नीचे एक अच्छी क्रैक एक्सपेक्ट कर सकते हैं ब्रिटिश पाउंड में। अब आते हैं क्रिप्टोस पे। सबसे पहले आएंगे Bitcoin. छियासठ हज़ार तक का हाइस बनाया, अभी चौंसठ हज़ार सात सौ चल रहा है, पॉजिटिव जोन में ही है। कब तक? जब तक बासठ हज़ार छः सौ है। सब रेजिस्टेंस है आठ का छियासठ हज़ार सौ डॉलर। ट्रेंड पॉजिटिव ही है इसका, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं एथेरियम पे। चौंतीस सौ के आसपास चल रहा है, Support at thirty three forty, resistance at thirty five fifty. Trend इसका भी पॉजिटिव है, तो रखिएगा ख्याल। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। अब मिलेंगे कल के वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।